हेलो बच्चों, welcome back to ED Academy. एक बार फिर से आप सभी का हमारे चैनल ED Academy पे बहुत बहुत स्वागत है। बच्चों, अपना चैप्टर चल रहा है metals and non metals. काफी कुछ अपन ने कवर कर लिया है और अब अपन आए हैं occurrence of metals पे। देखो, अपन ने देखा था metals की प्रॉपर्टीज क्या है, metals की फिजिकल प्रॉपर्टीज क्या है, metals क्या होते हैं, metals की केमिकल प्रॉपर्टीज क्या है। फिर non-metals के बारे में भी पढ़ लिया, नॉन मेटल की केमिकल प्रॉपर्टीज क्या क्या होती है। ठीक है, अब समय आया है कि metals को निकालें, मतलब कि मेटल को एक्सट्रैक्ट करने का समय आ गया। आपके metals मिलता कैसे है सर? हमारा जो एनवायरनमेंट में है वहां पे हमको जैसे आयरन है, जिंक है, गोल्ड है, सिल्वर है, ये सब metals मिलते कैसे है सर? ठीक है, तो ये अपने को इस वीडियो में देखना है। चलो बच्चों शुरू करते हैं। सबसे पहले क्या लिखा है पढ़ते हैं कि metals are found in earth crust. Earth की क्रस्ट में हमको मिलते हैं आइदर इन फ्री स्टेट और इन कंबाइंड स्टेट। मतलब, मतलब metals जो है ना बच्चों, हमको पहली बात तो अर्थ की क्रस्ट में मिलेंगे, मतलब जमीन के नीचे दो ढाई सौ तीन सौ चार सौ फीट नीचे अपने को क्या मिलने वाले, अपने metals मिलने वाले। ठीक है, समझ में आ गई बात भैया? नीचे जाना पड़ेगा metals के, खुदाई उदाई करनी पड़ेगी, तब जाके हमको हमारे metals मिलेंगे। ठीक है, और मेटल मिलते हैं दो तरीके से, या तो फ्री स्टेट में मिल रहे हैं या फिर कंबाइंड स्टेट। फ्री स्टेट का कहने का मतलब ये है कि भैया metals जो था वो किसी और चीज के साथ में, मतलब जैसे अर्थ के क्रस्ट के नीचे और दूसरे metals हो सकते हैं, वहां पे कुछ गैसेस हो सकती है, ऑक्सीजन, पानी, मॉइस्चर, कुछ भी हो सकता है। अगर वो वहां पे किसी चीज के साथ, एलिमेंट्स के साथ अवेलेबिलिटी है, उसी के साथ में अगर रिएक्शन करके कुछ कंपाउंड बना ले रहा है तो वो हो गया कंबाइंड स्टेट। और वो किसी के साथ में भी रिएक्शन नहीं कर रहा है, जैसे का जैसा है मिल जाएगा, तो वो हो गया फ्री स्टेट। हाँ, तो दो तरह के metals मिलेंगे अपने को, ऐसे मिलेंगे या तो फ्री स्टेट में या फिर मिलेंगे कंबाइंड स्टेट। ठीक है, तो फ्री स्टेट में भैया कौन कौन मिलता है? फ्री स्टेट में हमको देखने को मिल रहे हैं gold, platinum, silver, mercury etcetera. अब जिसे अपन ने सीरीज लिखी थी, याद करो एक सीरीज अपन ने क्या लिखी थी कि केदारनाथ का माली आलू जरा फीका पकाता है। फिर इसके नीचे अपन ने लिखा था C U A G A U P T, A G A U P T, A G बोले तो सिल्वर, ए यू बोले तो गोल्ड, पी टी बोले तो प्लेटिनम। जब मैंने रिएक्टिविटी सीरीज आपको समझाई थी तो मैंने ये भी बताया था कि नीचे जाते जाते तो metals की रिएक्टिविटी कम होती जाती है। अब देखो metals की नीचे रिएक्टिविटी ए यू जी मतलब silver, A you gold, platinum, ये दिख रहा है अपने को। ये फ्री स्टेट में क्यों मिल रहे हैं? रीजन अपने को पता चल रहा है, क्योंकि हमने पढ़ा था कि ये metals की रिएक्टिविटी इतनी कम होती है कि रिएक्शन करना ही पसंद नहीं करते। तो ये अपने को कैसे स्टेट में मिलेंगे? अर्थ में, क्रस्ट में, फ्री स्टेट में।
ठीक है, फ्री स्टेट का कहने का मतलब ये नहीं है कि अपन को बिल्कुल साफ सुथरी फॉर्म में मिलेंगे, लाए गोल्ड मिला, लाए हीरे जवाहरात बनाए और शादी में चल दिए, नहीं, वहाँ पे भी अपने को कुछ ना कुछ उसके पीछे प्रोसेस करना रहेगा, वो अपन आगे देखेंगे। लेकिन फ्री स्टेट कहने का मतलब है कि भैया ये किसी के साथ में रिएक्शन करके कुछ कंपाउंड कंपाउंड नहीं बना रहे, ये अपने आप को फ्री स्टेट में देखना पसंद करते हैं। ठीक है, आई बात समझ में। दूसरे कुछ metals जो हैं वो अपने को कंबाइंड स्टेट में मिल रहे हैं, जैसे सोडियम कहाँ है भैया रिएक्टिविटी सीरीज में? सोडियम ऊपर है। कैल्शियम ये कहाँ है? ये भी ऊपर है। पोटेशियम ये कहाँ है दादा? ये भी ऊपर है। एल्यूमिनियम ये रहा, लेड पीबी ये रहा, उसके बाद में आया कॉपर, ये चलो ये एक्सेप्शन को मान लेते हैं। ठीक है, तो हमने क्या देखा, हमने ये देखा कि जनरली जो metals रिएक्टिविटी सीरीज में ऊपर होते हैं ना, हाइड्रोजन के ऊपर, ये सब कंबाइंड स्टेट में आते हैं। कैसे स्टेट में आते हैं? कंबाइंड स्टेट में मिलते हैं अपने को। क्यों? क्योंकि वहाँ पे कोई दूसरा मेटल आ गया, जैसे मैंने बताया आपको, कोई गैसेज आ गई, या फिर किसी के साथ में भी ये रिएक्शन कर लेते हैं ऑक्सीजन पानी के साथ में, और कुछ ऐसे कंपाउंड्स, स्टेबल कंपाउंड्स बना लेते हैं। ठीक है, तो हमको मिल गए दो स्टेट में, या तो फ्री या फिर कंबाइंड स्टेट में। आगे हम इनको एक्सट्रैक्ट करेंगे इनकी कंबाइंड स्टेट से, लेकिन अभी हमको इतना समझ में आ गया कि मेटल मिलने वाला है अर्थ की क्रस्ट में, मतलब जमीन के नीचे दो ढाई सौ चार सौ फीट नीचे, और मिलेगा या तो फ्री स्टेट में, जैसे ये आपका कौन कौन सा है, जैसे गोल्ड, सिल्वर, प्लेटिनम, इनको अपन नोबल metals भी बोलते हैं। क्यों? क्योंकि ये फ्री स्टेट में मिलते हैं, इसलिए ये metals महँगे भी होते हैं। ठीक है, और ये बच्चा दूसरे जो है कंबाइंड स्टेट में मिलते हैं। ठीक है, अब देखो फ्री स्टेट कंबाइंड स्टेट के बाद में अपन कुछ चालू करते हैं कि अब हमारे metals को निकालना है हमको। ठीक है, क्या करना है हमको, हमको metals को निकालना है। अब देखो हमको पता चल गया कि मुझे मेरा मेटल, जिसे मैं बोलता हूं, मैंने बोल दिया जिंक बोल दिया, मुझे पता चल गया कि मैं जहाँ रहता हूँ वहाँ पे मुझे जिंक मेटल मिलने वाला है। मैंने क्या किया, मैंने खोला, ढाई तीन सौ फीट की खुदाई करवाई, खुदाई करवाता गया, करवाता गया, करवाता गया, चार सौ फीट मैंने खुदाई करवा दी। ठीक है, एक लिफ्ट लगा दी, देखा होगा मूवीज में एक लोहे की लिफ्ट होती है, खड़का दबाया खड़ाक, और नीचे लिफ्ट वगैरह चालू, नीचे गए। जैसे ही नीचे गए हमने देखा कि वहाँ पे एक पत्थर पड़ा हुआ है, बहुत बड़ा। क्या पड़ा हुआ है? बहुत बड़ा एक पत्थर पड़ा हुआ है, और मुझे पता है उस पत्थर के अंदर जिंक है। उस पत्थर के अंदर क्या है? जिंक है या फिर कोई भी मेटल है। क्या है उस पत्थर के अंदर? जिंक है या फिर कोई मेटल है। तो मैं क्या करूँगा, लालची आदमी पत्थर उठाए और चल दी लिफ्ट के साथ धक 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 वापस ऊपर। ठीक है, तो ऐसे पत्थर या फिर ऐसे नेचुरल सब्सटेंस जिनके अंदर मेटल प्रेजेंट होता है, अब उनको अब हम पत्थर नहीं बोलेंगे, अब उनको साइंटिफिक नाम देंगे, अब हमको तरीके से इज्जत से देंगे। क्यों? क्योंकि वो हमको मेटल देने वाले हैं। तो अब हम उनको क्या बोल देंगे, हम उनको बोलेंगे minerals. क्या बोलेंगे? minerals. पढ़ते हैं डेफिनेशन देखो कि those natural substance, natural substance क्योंकि हमको नेचुरल ने दी, नेचर ने दिए हैं, in which metal is present in free state और combined state is called mineral.
हाँ या ना? बोला था मैंने क्या कि मैं गया नीचे, मैंने देखा कि सब्सटेंस के अंदर मेटल मेरा प्रेजेंट है, मैं उसको उठा लाया, तो अब मैंने उसको नया नाम दे दिया, क्या? मिनरल। तो ऐसे सब्सटेंस जिसके अंदर कोई ना कोई मेटल प्रेजेंट होता है वो सारे सब्सटेंस क्या कहलाते हैं? मिनरल। ठीक है, ये बच्चों ध्यान रखना है, बोर्ड पॉइंट ऑफ व्यू से कभी-कभी एक नंबर की डेफिनेशन आ जाती है। ठीक है, अब देखो एक पॉइंट और, जब मेरे को देखो मिनरल मिलता है, जब मेरे को ऐसा सब्सटेंस मिल जाता है इसमें कोई मेटल प्रेजेंट है, तो वो प्योर फॉर्म में नहीं मिलेगा। जब वो इतने सालों से अर्थ की क्रस्ट में रखा हुआ है तो वहां पे उसके साथ में कुछ कंकड़ पत्थर, बहुत सी इंप्योरिटीज जो है उसके साथ में अटैच हो जाती है। किसके साथ में? minerals के साथ में। वो हम उसको आगे जाके प्योर करना भी सीखेंगे, लेकिन अब अपन को देखना है कि minerals प्योर फॉर्म में नहीं मिलता, उसके साथ में कुछ ना कुछ इंप्योरिटीज जो है उसके आसपास प्रेजेंट रहती है, और उसको हम बोल देते हैं गैंग और मैट्रिक्स। क्या बोलते हैं? गैंग और मैट्रिक्स। मिनरल आपके प्योर फॉर्म में नहीं होते, they contain certain impurities known as gangue और मैट्रिक्स। ठीक है, तो समझ में आ गया कि minerals मिलेगा अर्थ की क्रस्ट के नीचे जिसमें आपको कोई ना कोई मेटल प्रेजेंट होता है और वो प्योर फॉर्म में नहीं मिलते, उनके साथ में कोई ना कोई इंप्योरिटी होती है जिसको हम बोलते हैं गैंग और मैट्रिक्स। ठीक है, मिनरल समझ में आ गया। अब ये नया डेफिनेशन आया एक और, और क्या होता है देखो, आप अगर कोई सब्सटेंस जिसके अंदर मिनरल प्रेजेंट है तो उसको हम बोलेंगे, सॉरी, अगर कोई सब्सटेंस जिसके अंदर मेटल प्रेजेंट है तो उसको हम बोलेंगे मिनरल। लेकिन अब ये और कब बनेगा, ये और कब कहलाएगा, ये अपने को समझना है। देखो मैं तुम्हारे पास में, मैंने बोल दिया तुम्हारे पास में तीन minerals हैं, ए बी सी। ठीक है, ठीक है, मैंने बोल दिया आपके पास में तीन minerals है, एक इसमें भी जिंक प्रेजेंट है, इसमें भी जिंक प्रेजेंट है और इसमें भी जिंक प्रेजेंट है। ओके, तो तीनों को क्या मैं minerals बोल सकता हूं? जी सर, बिल्कुल बोल सकते हैं। क्यों सर? क्योंकि इसके अंदर जिंक है, इसलिए इन सबको अपन minerals तो बोल सकते हैं। अब ये और कब बनेंगे? देखो, जब मैं, देखो मैं वैसे बताऊं, मैं मिनरल ले आया, मैं वहां से मिनरल उठा के ले आया, तो उसको मुझे पता तो है उसके अंदर जिंक है, तो क्या मैं उस जिंक को निकालूंगा नहीं? ऑब्वियसली निकालूंगा। क्या मैं जिंक निकाल के क्या अपने घर में रखूंगा? नहीं, जिंक को निकाल के मार्केट में बेचने जाऊंगा और उसका पैसा कमाऊंगा, सीधी सी बात है, हाँ या ना? यही करूंगा। तो अब देखो तीन जिंक मिल गए। मैं तुमसे ये बोलता हूं कि अगर आप इस वाली मिनरल में से जिंक को निकालते हो तो आप यूं मान के चले कि आपके थाउजेंड रुपीज पर केजी का कॉस्ट आता है। कितना? थाउजेंड रुपीज पर केजी इस वाले में से निकालने का। अगर इसमें से निकालते हैं बी में से, इसको नाम दे देते हैं ए, इसका नाम कर दिया बी, इसको बोल दिया सी। अगर आप बी में से निकालेंगे जिंक को तो आपका कॉस्ट जो आएगा वो रहेगा फाइव हंड्रेड रुपीज पर केजी। ठीक है, अगर आप सी में से आप मेटल जिंक को निकालना चाहेंगे तो आपका कॉस्ट आएगा टू थाउजेंड रुपीज पर केजी।
ठीक है, तो आप मैं इसमें आपसे पूछता हूं कि आप जिसको पता है आप मेटल बेचने वाले हो, मेटल का निकालने के बाद में बेचने वाले हो, तो इन तीनों में से आप किसमें से मेटल निकालना पसंद करोगे, ए या बी या सी? सर सी। बोले क्यों? बोले सर बहुत पैसा है, पड़ा हुआ है घर में, गोदरेजों में भरा हुआ है, कहीं ना कहीं तो यूज ले, तो जो जिसमें महंगा निकलेगा उसमें से निकालेंगे, क्योंकि पैसा कहीं तो काम मिले। नहीं बच्चों, अरे कोई अंबानी नहीं है, हम यहां से मेटल जो है इसमें से निकालेंगे, बी में से। किसमें से निकालेंगे? बी में से। क्यों? क्योंकि इसकी कॉस्ट जो है हमको सबसे कम पड़ रही है। जब हम मेटल निकाल के इसको बेचने जाएंगे तो हमको प्रॉफिट अच्छा मिलेगा, तो हमको प्रॉफिट अच्छा मिलेगा। तो हम किसमें से निकालेंगे? बी में से। तो बी अब क्या कहलाएगी? और। क्या कहलाएगी? और। किस मेटल की? जिंक की। हम बोल देंगे कि B is the ore of zinc, कि बी क्या है? जिंक की ओर है। और बाकी मेरी ए और सी जो है ये बच्चे नन्हे मुन्ने मेरे मिनरल के मिनरल ही रह जाएंगे। हाँ या ना? आई बात समझ में? देखो डेफिनेशन भी अपनी यही कहती है कि द मिनरल, ये सब क्या थे? मिनरल थे। फ्रॉम विच, जिसमें से metal can be conveniently and profitably extracted is called ore. तो इसमें से अपन मेटल को एक्सट्रैक्ट कर पा रहे हैं, कैसे? पैसा बचा के और कन्वीनियंटली। तो हम बोल देंगे कि हमारा क्या है ये, ये हमारी ओर है। ठीक है, बढ़िया था। गए नीचे से, लिफ्ट में नीचे गए, ऊपर आए, मेटल लिया, उसमें से निकाल लिया, अपने को पैसा से बच गया, तो हम बोल देंगे कि भैया हमारा पैसा भी बच चुका है, हमको कॉस्ट सफिशिएंट भी है, तो ये हमारा मिनरल अब और कहलाएगा। ठीक है, देखो एक पॉइंट लिखा है इंपॉर्टेंट, क्या लिखा है? ऑल ores आर minerals. जितनी भी ores है ना, जैसे ये ओर थी, ये सब क्या है? minerals है, but all minerals are not ores. सही बात है। देखो ये अपनी ओर थी, ये मिनरल तो कहलाएगी, क्यों? क्योंकि इसके अंदर एक मेटल प्रेजेंट है, लेकिन सारी minerals ores नहीं कहलाएगी। क्यों? क्योंकि उनको और कहलाना है तो कॉस्ट एफिशिएंट होना चाहिए, कन्वीनियंटली मेटल एक्सट्रैक्ट होना चाहिए, जो कि नहीं निकल रहा है। ठीक है, तो ये अपने को याद रखना है। समझ में आ गया minerals क्या, ores क्या? जैसे एग्जांपल लिख दूं मैं, मैंने एक एग्जांपल लिख दिया यहाँ पे A L two O three dot two H two O, इसको हम बोलते हैं बॉक्साइट। बॉक्साइट और नाम है इसका, और इसमें से हमारा जो मेटल एक्सट्रैक्ट होता है वो होता है एल्यूमिनियम। ठीक है, क्यों एक्सट्रैक्ट करते हैं? क्योंकि इसमें से हम कन्वीनियंटली और प्रॉफिटेबली आराम से और पैसा बचा के एक्सट्रैक्ट कर सकते हैं और एल्यूमिनियम निकल जाएगा। तो हमने बोल दिया ये मिनरल भी है और भी है, किसकी ओर है? एल्यूमिनियम की ओर है। ठीक है बच्चों, आगे बढ़ते हैं। देखो यहाँ पे कुछ टेबल दी हुई है, इसमें टाइप्स ऑफ ores है, मतलब कि भैया कौन कौन से मेटल जनरली कौन कौन सी ओर बना के किस किस फॉर्म में एग्जिस्ट करते हैं। आप चाहो तो मैं कुछ कुछ इंपॉर्टेंट नोट करवाऊँगा, आप टिक करूँगा, आप चाहे तो उनको याद रखना क्योंकि बोर्ड में कभी कभी डायरेक्टली पूछ लेते हैं। ठीक है, देखो ऑक्साइड की ores, ऑक्साइड की ores मतलब क्या होगा कि भैया ऑक्सीजन के साथ में रिएक्शन करके कुछ ना कुछ कंपाउंड बना रखा होगा। देखो एल्यूमिनियम, एल्यूमिनियम जब ऑक्सीजन के साथ में रिएक्शन करके कुछ कंपाउंड बनाता है, इस और को बोलते हैं A L two O three dot two H two O. ठीक है, नाम है बॉक्साइट, ये अपने को याद रखना है, इंपॉर्टेंट है। कॉपर, कॉपर की ओर का नाम है कपराइट, फॉर्मूला होता है सी यू टू ओ, ये अपने को याद रखना है। आयरन की दोनों ओर का नाम याद रखना अपने को, मैग्नेटाइट और हेमेटाइट, F E three O four और F E two O three. ठीक है, फिर, फिर आते हैं अपन सल्फाइड्स की ओर पे, मतलब, मतलब आपके कोई भी एक्स वाई जेड मेटल जो वहाँ पे प्रेजेंट था उसने सल्फर के साथ में कोई ना कोई प्रतिक्रिया रिक्रिया करके कुछ ना कुछ बनाया है। देखो कॉपर क्या बनाया है, C U F E S two, ये उसका क्या होता है, फॉर्मूला होता है, और नाम है इसका कॉपर पायराइट, कॉपर ग्लेंस। ठीक है, जिंक, जिंक वाला आपको याद रखना है कि जिंक ब्लेड वाली जो और है, जिंक किसमें से मिलता है उसको बोलते हैं अपन जेड एन एस। लेड वाली और जिसका नाम होता है गैलेना, फॉर्मूला होता है पीबीएस, ये आपको याद रखना है। मर्क्यूरी, मर्क्यूरी और का नाम होता है सिनेबार, इसमें से मर्क्यूरी किस कौन सी और में से मिलता है, सिनेबार में से, फॉर्मूला होता है एच जी एस। ठीक है, जब मेटल हमारा कार्बोनेट्स के साथ में रिएक्शन करेगा तो बनाएगा, तो जैसे मान लो अगर मेरा मेटल कैल्शियम है तो ये जब और बनाता है कैल्शियम कार्बोनेट तो इसका नाम होता है लाइम स्टोन, ये और ये आपको याद रखनी है। जिंक कैलेमाइन ये आपको याद रखनी है। ठीक है, देखो आपको मैं एक बार दूसरे पेन से लिख कर देता हूं, जो जो आपको याद रखनी है, एल्यूमिनियम की आप याद रखें, कॉपर की रखें, आयरन की रखें, मर्क्यूरी की रखें, जिंक की रखें और लेड की रखें, कैल्शियम की रखें। ठीक है, ये इंपॉर्टेंट एटलीस्ट ये, ये तो याद रखनी है आपको। ठीक है, चाहो तो इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो। आगे, आगे देखो एक दो और कुछ और दे रखी है। सोडियम हैलाइड की ओर्स, मतलब जब फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन, इन सब हेलोजन अपन ने पढ़े थे, इनके साथ में रिएक्शन करके कोई कंपाउंड बढ़ता है तो वो और जब और बनेगी तो ऐसी ओर्स क्या कहलाएगी, हेलाइड्स और कहलाएगी। देखो रॉक सॉल्ट का और है, इसमें से मेटल निकलने वाला है सोडियम, फॉर्मूला क्या हो गया NaCl। ठीक है, मैग्नीशियम इसको बोलते हैं कार्नेलाइट, फॉर्मूला अपना ये रहा। कैल्शियम फ्लोरास्पार CF2 ये रहा। सिल्वर ये हॉर्न सिल्वर AgCl ये रहा। ठीक है, तो ये बहुत सारे हैं, आपको कैल्शियम का याद रखना है, मैग्नीशियम का याद रखना है और बेरियम का याद रखना है। ठीक है, एटलीस्ट ये है तो आप याद रखना ही है।
ठीक है बच्चों, तो ये अपने थे टाइप्स ऑफ ores. ठीक है, अब देखो ये ores में जो अपन ने देखा ना, ये उसके कुछ पिक्चर्स लगे हुए हैं, चाहो तो देख लो। देखो कितने शाइनी शाइनी से है ये, ये मैग्नेटाइट का है, ये अपन ने देखा, ये लाइमस्टोन, ठीक है, ये हेमेटाइट, ये गैलेना, ये सब इनके फोटोज हैं। सीधी सी बात है, हमको पता है metals का नेचर कौन सा होता है, लस्ट्रस होता है, तो इसलिए ये अपने जो ores हैं इनकी थोड़े से चमकने चमकने भी अपने को देखने को मिलेंगे। ठीक है, अब ये सब जो है बड़ी बड़ी चट्टानों की फॉर्म में मिलते हैं, वो भी अपन आगे पढ़ेंगे। ये इनके पिक्चर्स हमने लगाए हुए हैं आपको देखने के लिए। ठीक है बच्चों, तो ये था अपना इंट्रोडक्शन मेटल की occurrence के साथ में। अब नेक्स्ट वीडियो में अपन देखेंगे कि हम metals को निकालेंगे कैसे, उसके पीछे हमको क्या-क्या प्रोसेस करने हैं। ठीक है, तो मिलते हैं बच्चों अपन नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपको ये लेक्चर पसंद आया हो तो बच्चों इस चैनल को लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो और अपने दोस्तों को भी बोलो, क्योंकि अपन नेक्स्ट लेक्चर से बहुत इंपॉर्टेंट मेटलर्जी शुरू करने वाले हैं, शुरू करने वाले हैं। और मिलते हैं अपन नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए thank you so much, bye bye.